अगर आप मेरे चानल पर नए है तो मेरे चानल को सब्सक्राइब करें और बेल अइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो की नॉटिफिकेशन मिलती रहे तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैंने एक चमल सब्जा ले लिया है इसे हम भिगो कर रख देंगे यह मैंने एक लीटर दूद ले लिया है इसे हम बॉयलाने रख पका लेंगे पहले दूद में उबाल आ गया है इसे हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि दूद नीचे ना लगे इसमें मैं आधिकटोरी शुगर डाल रहे हूँ, शुगर आपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़ादा डाल सकते हैं प्रसा इसमें केसरवला दूट डाल देंगे, इस दो अच्छा कलर देने के लिए अब इसे हम मेडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए, जब तक इसकी कंसिस्टेंसी आदी ना हो जाए, तब तक हम इसे पका लेंगे इसमें मैं थोड़े से चॉप के होई ड्राइफ्रूट्स डाल रहे हूँ, आप अपने टेस्ट के कॉड़िंग कोई भी ड्राइफ्रूट्स डाल सकते हैं इसमें अब दूद को पकाते हुए, यह बिल्कुल हाफ हो गया है, अब इसे ग्यास को बंद करके हम इसे अच्छे से ठंडा कर लें यह मैंने दो एपल और दो मैंगो ले लिए हैं, इसमें से हम एक मैंगो और एक एपल को कट कर लेंगे और दूसरे को हम बाद में यूज़ करेंगे यह मैंने दोनों को कट कर लिया है, अब इन्हें हम ग्राइंडर जार में ढाल देंगे अब इसमें बिल्कुल थोड़ा सा पानी डाल कर इसका पेस्ट रेडी कर लेंगे हम यह मैंने इसका पेस्ट रेडी कर लिया है अब दूद भी ठंडा हो गया है इसमें हम आइस क्यूब से अड़ कर देंगे अब जो हमने सबजा भी कोकर रख दिया था वो हम इसमें अड़ कर देंगे इसमें हम एपल और मैंगो का जो हमने पेस्ट रेडी किया था वो हम इसमें अड़ कर देंगे और इससे अच्छे से मिक्स कर लेंगे आज हमने ये ड्रिंक बिनाने के लिए कस्टर्ड का यूज नहीं किया है इसलिए हम इसे पेस्ट रे डाल रहे हैं ताकि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी ठिक हो जाए अब इसमें हम चॉप के हुए मैंगो और एपल एड़ कर देंगे अब ये मैंगो और एपल की ड्रिंक बनकर एकदम तयार है इसे हम सर्व करने के लिए गिलास में निकाल लेते हैं अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें बेल आइकन दबाने से आपको मेरे नेरिश की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी तेंक यू फॉर वाचिंग